हेलो दोस्तों कैसे हैं मैं समझते हूँ आप लोग बहुत बढ़िया होंगे और आज देखी बहुत अच्छी और घर में रहने वाली मैं ज्यादा तर आपको उपाए वो दिखाती हूँ वो समझाती हूँ वो बताती हूँ जो आपकी रजोई में है या आपके घर में है तो हीमारी घर को हमारी वास्तो और शें को हमारी चवतिशिक ग्नान को हमारीków सब ब्लुक को होई भी मैनेज करते हूँ तो तो मैं एवं हो ह्यारे कि नमक वै लेकर आए हूँ आपके सिमग्षाज उसका वीडियो है और दोस्टों आप इसके वारे में जानेंगे तो आप स्च क्या लाब मिलेगा तो दोस्तों जब भी आप मेरी वीडियो खुलें तो उसको हमेशा पूरा देखें क्योंकि बहुत सी चीजने सिर्फ एंड में बताई जाती हैं तो वह उससे आप बंचित रहे जाएंगे ज्याद से दद आप इसे शेयर करें क्योंकि सभी को इसका लाब म मिलेगा यानि कि जब वह आपकी ग्रहों को और जल्दी सुधारेगा क्योंकि कर भला तो हो बला यानि कि अगर आप भला करना पसंद करेंगे तो जरूर आपके पास लौटकर भला ही आएगा तो इसलिए अगर आपके पाय करते हैं जो मैं आपको वीडियो में बताती हूं आपका कोई से नुकसान भी न हो तो देखे आज हम नमक की बारे में बात करें तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्स्राइब कीजिए और इसे ज्यादा से जादा शेयर कीजिए और आपको अच्छा लगता है तो प्लीज उसको कभी भी आप वेरी नाइस अच्छा आप दे सकते हैं इसको तो इसलिए मैं आपको सबसे पहले बताते हूं एक सिंपल नमक यानि कि बड़ा नमक यानि की सावुट लमक इस तरह का नमक ही पहले हम लोगों की घरों में आता था और इस नमक को ही हम सभी हमारी दाधिया थो हमारी मशि इसको पीसा करती आयोडीन नमक अभी चलाया और अब हम इसको इस्तेमाल करने लगे हैं तो वो आयोडीन नमक की बात हम बाद में करेंगे, लेकिन अभी हम साबुत नमक की बात करेंगे कि इसका क्या क्रयोग है और आप क्या करें कि आपके घर की नेगेटिविटी चली जाए तो देखें इसपर नमक और लेकर आहे हैं, अपने घर के लगे अवे हमकों एक ताप्पने मने आसमे में में दो मेंयने में अधरी ऑपनी रे तरह पिकनिक, तो एगर आपको रखना एक टार वाला नमक भी अपने जो इसे कि आएउडीन नमक और गण करत Gegen करते हैं में हमारी धन की बरकत बनी रहे हमारी कीचिन में इस तरह से यह जो नमक है इसको हमें काच की बरतन में रखना है और ठक कर रखना है यह वाला नमक हमें ठक कर रखना है और यह नमक हमें ओपन करके रखना है जो नेगेटिविटी को खीच लेगा अपने पास और बाद में इस दिस्पॉज कर देजिए यह नमक आप 15 page 15 जी पार फिर से इसी तरह सिर इसमें बहसेय का है ओर इसको एफ चरब बंदरा दिन बार कहलेंगे हैं इसको आप il Cris जिससे कि आपकी जो नेगेटिविटी आई है वहीं पर रुख जाए और आप उसको अंदर ना लेकर आए तो इसको एक ब्लैक कलर का कपड़ा लेकर छोटा सा उसमें बांग दीजिए और इसको बाहर आप अपने गेट पटन दा दीजिए तो यह रहा आपको तो नहीं हो जाएगा ऐसे बुरे विचारों से हमें बचाती है और बुरे स्वपन से भी बचाती है देखिए यह जो है नमक है यह आप साधा यह सेंधा नमक कहते हैं इसे यह सेंधा नमक है जो घर में पिसा हुआ है इसलिए मोटा है इसको घर में पीच सकते हैं आप मिक् आप अपने घर में करिए क्योंकि आजकल जो नमक आयडियन का करते हैं उसे हमारा बीपी बढ़ जाता है इसलिए हमारा बीपी ना सामाने रहे तो यह हमारे लिए हमारा प्लट प्रेशर को रोगता है और इस नमक की आप जो है खाने में यूज करेंगी तो आपको पोजेटि यह जैसे हल्डी जानते हैं तो आप ले जाते हैं यह जाए को अपी तो अपीस कर उसमें कम से कम से 10-12 लांग डाल दीए उसमें आप डाल जीनी डाल जी एक टुकडा और उसके अदर आप डाल गलोई और दोसमें अगे त्टुक्तां। और उसको आदर रहने तक बनाएक और उसे पीज़े, जिससे की कोई बिमारी नी आएगी, कोई महामारी नी आएगी, ना डेंगू होगा कभी, ना दुकाम आएगा, ना खाजी आएगी, ना कोरोना एंगा, तो ये सब बचने के लिए हम को क्या करना है कि हमें इस नमक का अधिक से अधिक जीवन में प्रियोग और इस नमक का एक और प्रियोग है जैसे मैं इसमें थोड़ा सा उठा रही है देखिए मैंने इसके साथ हमने यह जो लिया है छोटा सा यानि की छोटा चमच उसके अंदर भी बहुत थोड़ा सा मैंने यह लिया है आगे का भाग इसका एक चोथाई लगा लिजी चोटे सुसाइन का अस्टर यानी सरसोक और इसको लेकर अपनी पाल हो अपनी इस तरह से अपने के यह भी मैं तो अपनी ng Aware नहीं कभी दरग नहीं हो गार कभी अपनी चोटा रह टकान नहीं हो कभी अचार यह श्टमात बिया लें का यह तरह में उसको अपनी डाल पर सावने त आपको असले बताया अब रहता है हमारे पास आता है काला नमक यानि की ब्लैक सॉल्ट इसको भी हम यूज करते हैं खाने में और इसके दूसरी प्रियोग भी होते हैं जैसे कि हमारे पास में अगर हमारा रहो इस समें बहुत खराब चल रहा है तो अगर इन दो गनुक ड़ों और अपने पोचन में यानि कि कुछ भी पकाया है तो अगर आप चने बनाते हैं तो इस पैशली आपको पाला नमक ड़ोर डाला करें क्योंकि वह हमारी दोनों ही चीजों को बराबर करता है यानि कि हमारे सनी कि दोशों को दूर करता है और दूसरा हमारी पाचन क्रिया को बैस्ट करता है सबसे ज्यादा हमारी पाचिन क्लिया यानि कि बहुत ज्यादा पाचक होता है इसमें थोड़ी सी अगर आप अजवाइन लेंगे जितना मैंने चुटकी भर यह नमक लिया है उतने ही आप अजवाइन को मिलाएंगे यहां पर क्रेश करके यानि कि थोड़ा सा सारी समस्याओं को हरने वाला आपका यह ब्लैक सॉल्ट यानि कि काला नमक है दूसरा एक प्रयोग और है यदि आपको बुरे सपने आते हैं तो आप इसको एक डली ले लिजी मार्केट से इस ब्लैक सॉल्ट की और इसे आप लेकर कि उसके इंदर बांग लीजिए एक करेंगे और कभी बच्चे आपकी डरेंगे नहीं डर कर जैसे बच्चा उठकर एक दन चौक जाता है और बहुत तेच लाता है इस तरह से कभी नहीं होगा दर में अगर आपके कोई नेगेटिविटी होगी वह भी चली जाएगी आपको एक अच्छी दियाने की गुट करते हैं और इन सबी नमक जो मैंने आपको अभी तरह की नमक दिखाए इनका प्रयोग करते हैं जीवन में तो आपको बहुत ज्यादा सफलता मिलेगी कभी अगर आप कहीं जा रहे हैं और वापस आ रहे हैं तो आपको एक मुठी जैसे बच्चा आपका बाहर गया है तो ज से बाहर लीजा करते हैं उसके अभी नमक दिखाए और इसको आपने वाश विशिन में इसी तरह चला देगे क्योंकि नमक को कभी भी जमीन में गिराना चाहिए नमक को जमीन में गिराए इसे कहते हैं कि आपको बहुत दोश लगता है और उसके बाद हमारे पुराने में ल ये ले लीजिए और थोड़ा सा नॉमल नमक जो कि आप डेली खाते हैं ये ले लीजिए इसमें आपको एक-एक मुठी दोनों नमक उठाना है इस तरह से ये मैंने सेंदा नमक लिया एक मुठी आप इसमें से उठाए और इसको रात को आप एक दिबे में या किसी भी पात्र में जिसमें की आप पोचा लगाती है उसमें रात को डाल कर दीजिए और उससे मंगलवार की दिन especially आप पोचा लगाए आपके घर की सारी negativity जो आप बहार से अंदर लाए हैं या मैमान लाए हैं या घर पे आप लेकर आए हैं या आपके शूज और चपस में आ जाती है आपको बिमारियां देती है आपको परिशान करती है वो सब दूर हो जाएगी और आप इससे पोचा क्याती हूं कोई कर्चा नहीं होता उसमें आपकी घर में चीज महजूद होती है उसे आप इस्तेमाल करें और सुखी रहे संपन रहे आपकी हरी चापून करें और आपी प्रते की चापून होगी इसी तरह आप मेरे वीडियो को लाइक करते रहें देख तेरी दोस्तों बहुत बहुत धनेवार थैंक्स अगें नमस्कार